Hello everyone, सो कैसे हैं आप लोग। लास्ट वीडियो में हमने जीएमसी भोपाल के expected cutoff की बात किया था कि सेकंड राउंड में उस कॉलेज का क्या कट ऑफ रह सकता है। जो वीडियो चैनल पर डला हुआ है तो आप जाके देख सकते हैं यदि आपने अभी तक नहीं देखा है तो। इस वीडियो में हम बात करेंगे नेताजी सुभाष चंद्र बोस मेडिकल कॉलेज जबलपुर की, कि इस वीडियो में कि इस कॉलेज का क्या कट ऑफ रहेगा और फर्स्ट राउंड में कॉलेज कितने कितने मार्क्स पे मिला। तो हमने जो कट ऑफ की रेंज बताई है ये प्रीवियस ईयर के डाटा को एनालिसिस किया है कि उसमें कट ऑफ कितने मार्क्स को सेकेंड राउंड में डिक्रीज़ हुआ है, उसी के बेसिस पे कट ऑफ बना है। तो आप इसमें पूर्णतः विश्वास कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यूआर कैटेगरी में ये कॉलेज फर्स्ट राउंड में 611 मार्क्स पे मिला है। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में ये 596 मार्क्स पे मिला है। ओबीसी कैटेगरी में ये 598 मार्क्स पे मिला है। एससी कैटेगरी में 496 मार्क्स पे मिला है और एसटी कैटेगरी में तीन सौ इक्यानवे नंबर पे मिला है। तो ये फर्स्ट राउंड के नंबर्स हैं जो कि इन रिस्पेक्टिव कैटेगरी में इतने इतने मार्क्स तक के कॉलेज फर्स्ट राउंड में अलॉट हुआ है। अब सेकेंड राउंड में कट ऑफ डिक्रीज़ होता है जो कि दो फैक्टर के कारण होता है। एक तो जो टॉप मोस्ट कॉलेज होते हैं वहाँ से बच्चे ऑल इंडिया में चले जाते हैं जिससे सीट वैकेंट हो जाती है। दूसरा, जब आप अपग्रेडेशन कराते हैं तो साइमल्टेनियसली आपकी कैटेगरी और कॉलेज अपग्रेड होते हैं जिससे आपकी सीट वैकेंट होती जाती है। तो जितनी सीट वैकेंट होती जाती है वहाँ पे न्यू बच्चे ऐड होते जाते हैं जिस कारण से आपका कट ऑफ कम होते जाता है। तो यही दो से तीन चीज़ें कट ऑफ को कम करने में हेल्प करती हैं। तो उसी के बेसिस पे लास्ट ईयर जितना कट ऑफ कम हुआ था, है ना, उसी के हिसाब से हमने रेंज बनाई है। तो फर्स्ट राउंड में यूआर कैटेगरी से 611 मार्क्स तक मिला, तो सेकंड राउंड में ही आपको 606 से यदि आपके 608 मार्क्स के बीच मार्क्स है तो आपको यूआर कैटेगरी से कॉलेज मिल जाएगा NSCB Jabalpur 2nd round में। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में ये पाँच सौ बयानवे से पाँच सौ चौरानवे मार्क्स तक मिल जाएगा। ओबीसी कैटेगरी की बात करूँ तो ये पाँच सौ इक्यानवे से पाँच सौ चौरानवे मार्क्स तक मिल जाएगा। एससी कैटेगरी में 492 से 493 मार्क्स तक मिल जाएगा और एसटी कैटेगरी से ये तीन सौ पचासी से तीन सौ सत्तासी मार्क्स तक आपको ये कॉलेज सेकेंड राउंड में मिल जाएगा। मोस्टली जो गवर्नमेंट कॉलेज होते हैं उसमें सेकेंड राउंड में सारी सीट्स फुल हो जाती है, सिर्फ दो से तीन सीट ही बचती है मॉपअप राउंड के लिए। तो सारे कॉलेज की सीट्स ऑक्यूपाई हो जाती है सेकेंड राउंड तक। तो ऐसे बच्चे जिनका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाया है तो सेकेंड राउंड में कोई फ्रेश रजिस्ट्रेशन नहीं होता है, अब उनको मॉपअप में ही रजिस्ट्रेशन कराना होगा। तो जिन्होंने रजिस्ट्रेशन नहीं कराया उनके लिए बहुत मुश्किल हो जाता है कि उन्हें अब गवर्नमेंट की सीट मॉपअप में मिल जाएगी, उनकी सीट बचती ही नहीं है। तो आपको रजिस्ट्रेशन टाइम पे कराना था फर्स्ट राउंड में, जिससे आपको कॉलेज मिलने के उम्मीद बढ़ जाती। I hope कि आपके यदि इतने रेंज में मार्क्स हैं इस इस कैटेगरी के हिसाब से तो आपको ये कॉलेज सेकेंड राउंड में मिल जाएगा। वीडियो कैसा लगा बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए। और नेक्स्ट वीडियो में अब हम बात करेंगे जीआरएमसी ग्वालियर के बारे में। सो subscribe करिए चैनल को। Thank you so much for watching this video. Take care, bye bye.